हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel the Lineage Lamp पे। आज हम डिफ्रेंसिएशन स्टार्ट करेंगे। डिफ्रेंसिएशन में देखेंगे कैसे कैसे उसके फार्मूले हैं, उनको क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है। तो सबसे पहले इसमें जो फर्स्ट नंबर पे आता है इसका रूल, वो है differentiation first principle method. First principle method, first principle method से कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं किसी भी फंक्शन को, उसको हम समझते हैं। तो सबसे पहले फंक्शन को हम एफ एक्स से दिखा सकते हैं या फिर वाई से। आप जनरल देखेंगे कि वाई इज इक्वल टू कोई फंक्शन लिखा हुआ है, तो उसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो उसको कैसे लिखते हैं। वाई को अगर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d y by d x लिखते हैं, ठीक। या फिर इसको हम एफ एक्स लिखा है तो एफ डैश एक्स भी लिख सकते हैं, वो भी डिफ्रेंसिएशन को ही दिखाता है। या फिर इसको हम वाई वन लिख सकते हैं, वाई डैश लिख सकते हैं, सभी डिफ्रेंसिएशन के रिप्रेजेंटेशन है, ऐसे हम कर सकते हैं, ठीक है। अब फर्स्ट प्रिंसिपल क्या है? फर्स्ट प्रिंसिपल मान लीजिए कोई वाई फंक्शन दिया हुआ है एफ एक्स के फॉर्म का, मतलब जिसमें सभी वेरिएबल एक्स के फॉर्म में है, तो फर्स्ट प्रिंसिपल से हम d y by d x को लिखते हैं limit h tends to zero f x plus h minus f x divided by h. इसमें जहाँ जहाँ एच आएगा वहाँ वहाँ एच की वैल्यू क्या होगी, जीरो, और एफ एक्स जैसे जैसे वेरी करेगा उसको हम रखते जाएंगे, ठीक है। ये है इसका फार्मूला। तो हम क्वेश्चन के थ्रू देखते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है, ऐसे क्वेश्चन करके आता है, find the following derivative by the first principle method. इस फंक्शन का डेरिवेटिव फाइंड करना हमको फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड से। तो सबसे हम पहले इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, d by d x of function f x is equal to limit h tends to zero f x plus h minus f x divided by h. इस f x x f x plus h का मतलब क्या है, ज़्यादातर बच्चों को यहीं पे प्रॉब्लम आता है। तो कोई भी फंक्शन जो ये लिखा है f x, f x is equal to x square, जब यहाँ पे एक्स प्लस एच आता है, यहाँ पे एक्स है तो एक्स के फॉर्म में है, यहाँ पे जो भी चीज़ आएगा उसके हिसाब से ये वाला चेंज हो जाएगा। जैसे एक्स प्लस एच का मतलब है कि यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, एक्स प्लस एच का होल स्क्वायर, ये चीज़ लिखेंगे, ठीक है।
तो इसको हम देख सकते हैं कि d by d x of f x is equal to limit h tends to zero f x plus h का होल स्क्वायर यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है, माइनस यहाँ पे इसको कट कर दीजिए, यहाँ पे x का स्क्वायर, एक्स स्क्वायर लिखा है, एफ एक्स क्या दिया है, एक्स स्क्वायर, तो हम एक्स स्क्वायर लिखेंगे डिवाइडेड बाई एच, ठीक है। तो ये हो गया limit h tends to zero, ये हो गया x square plus h square plus two x h. अब ये चीज़ हम कैसे लिख दिए, तो आपने सातवीं या आठवीं में पढ़ा होगा कि ए प्लस बी का whole square is equal to A का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, तो उससे हम इसको प्रसार कर देंगे। और यहाँ से एक्स स्क्वायर है डिवाइडेड बाई एच, अब यहाँ से plus x square minus x square cancel out हो जाएगा, तो limit h tends to zero. अब देखिए इसको हम लिख सकते हैं h square plus two x h divided by h, दोनों में एच कॉमन है तो कैंसिल आउट हो जाएगा, कॉमन कर लीजिए नेक्स्ट स्टेप में, limit h tends to zero, h common कर लिया तो यहाँ से बचा एक एच, एक एच कॉमन हो गया तो एक एच बच जाएगा, यहाँ से टू एक्स बचेगा, ठीक है, डिवाइडेड बाई एच, इस एच से ए वाला एच कैंसिल आउट हो जाएगा। अब क्या बचा यहाँ पे, limit h tends to zero h plus two x. अब इसका मतलब ये होता है कि जहाँ जहाँ एच है वहाँ वहाँ हम क्या रख देंगे, जीरो। तो इस, इस पूरे फंक्शन में एच कहाँ पे है, ये, तो इसको हम जीरो रख सकते हैं। तो वैल्यू पुट करेंगे तो ये हो गया जीरो, और टू एक्स में तो एच है नहीं तो टू एक्स का सेम टू सेम रहेगा, तो ये हो गया, तो ये हो गया लास्ट में टू एक्स, तो ये हो गया इसका answer d by d x of f x, ठीक है। तो function f x is equal to x square का डेरिवेटिव होगा टू एक्स, ठीक है। तो ये था First Principle Method से डेरिवेटिव एक्स स्क्वायर का। इसको अगर हम फार्मूला आगे चल के नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, जो फार्मूला आएगा उसमें देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसको हम शॉर्ट फॉर्म में इजीली कैसे कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये है दूसरा क्वेश्चन जिसमें आप देख सकते हैं f x is equal to c where c is a constant. Constant मतलब एक ऐसा कोई नंबर हो सकता है जिसकी वैल्यू उसके फंक्शन पे डिपेंड नहीं करते। यहाँ पे जो वेरिएबल है उस पर डिपेंड नहीं करेगा। यहाँ पे आप कुछ भी चेंजिंग कीजिए, यहाँ पे वो कांस्टेंट बना ही रहेगा। तो इसका हम कैसे करेंगे उसको देखिए, d by d x of f x is equal to limit h tends to zero f x plus h minus f x divided by h.
Limit h tends to zero, जैसा कि हम बोले कि यहाँ पे कुछ भी आप चेंज कीजिए यहाँ पे चेंजिंग नहीं होगा। तो यहाँ पे हम x प्लस एच भी अगर कर देते हैं तो ये c का c ही रहेगा, तो इसका वैल्यू हो जाएगा c, एफ एक्स का वैल्यू c दिया है तो c फिर से लिखते हैं और ये हो गया h, ठीक है। तो ये हो गया limit h tends to zero, ये c माइनस सी हो गया जीरो डिवाइडेड बाई एच। तो यहाँ पे limit h tends to zero, zero by h हो गया। अब जीरो को हम किसी भी नंबर से डिवाइड करते हैं तो क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। तो ये जीरो हो गया, जीरो पे इसमें अच्छा है नहीं तो इसका आंसर जीरो हो गया। तो ये हो गया f x is equal to c का डेरिवेटिव First Principle Method से। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड हम देखते हैं। मान लीजिए कोई फंक्शन ऐसे दिया है f x is equal to one upon x, तो इसका कैसे करेंगे। तो इसको करने के लिए हम लिखते हैं d by d x of f x limit h tends to zero f x plus h minus f x divided by h, limit h tends to zero f x plus h का वैल्यू क्या होगा, यहाँ से एक्स है तो वन अपान एक्स है, ठीक है। तो एफ एक्स प्लस एच हो जाएगा तो one upon x plus h हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो चेंज हुआ वही यहाँ पे चेंज होगा, एक्स प्लस एच हो गया तो यहाँ भी एक्स प्लस एच हो जाएगा, तो one upon x plus h minus f x का क्या है, one upon x divided by h, limit h tends to zero. यहाँ पे इसको आप सॉल्व कर लीजिए, इसका अगर हम एलसीएम लेंगे तो देखिए इस वाले पूरे फंक्शन को अगर सॉल्व करें तो इसका एलसीएम हो जाएगा x into x plus h, इसका यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसका यहाँ पे, तो ये एक्स हो गया और ये हो जाएगा माइनस एक्स प्लस एच, ये अलग ब्रैकेट में, ठीक है। ये पूरा तो ऊपर का होगा, फिर ये divided by h, limit h tends to zero. अभी इसको अगर माइनस से अंदर में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइनस हो जाएगा और ये ए प्लस भी माइनस हो जाएगा, मतलब x minus x minus h divided by ये पूरा x into x plus h divided by ये वाला एच, ये हो गया limit h tends to zero plus x minus x cancel हो जाएगा, ये बचा minus h divided by x into x plus h और यहाँ पे एच, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद अब कैसे करेंगे तो देखिए ये डिवाइडेड बाई ये डिवाइडेड बाई ये, फिर यहाँ पे हम वन लिख सकते हैं, ठीक है। तो इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, तो फाइनली क्या बचेगा, limit h tends to zero और यहाँ से हो जाएगा आपका minus one divided by x into x plus h बचेगा, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, अब वैल्यू पुट कर देंगे। तो एच की वैल्यू कितनी है, जीरो, तो जीरो पुट कर दीजिए तो ये माइनस वन, जैसे ही वैल्यू पुट करते हैं यहाँ पे लिमिट लिखना बंद कर देते हैं, ठीक है। तो minus one x, x plus zero, x plus zero कितना होगा, एक्स ही होगा, तो इसको हम लिख सकते हैं minus one x into x, तो क्या हो गया एक्स स्क्वायर, तो minus one upon x square इसका आंसर हो गया। तो ये हो गया किसका डेरिवेटिव, एफ एक्स बराबर वन अपान एक्स का डेरिवेटिव First Principle से कितना गया, minus one upon x square, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं आप, f x is equal to under root x दिया हुआ है, ठीक है। अंडर रूट एक्स का मतलब है एक्स के power one by two, under root का मतलब होता है किसी भी नंबर का पावर वन बाई टू, ठीक है। तो इसको हम कैसे करेंगे, d by d x of f x is equal to limit h tends to zero f x plus h minus f x divided by h, ठीक है। तो limit h tends to zero, अब यहाँ पे x है तो अंडर रूट एक्स है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर x plus H करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, x plus h, under root में क्या हो जाएगा x plus H, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं under root x plus h minus f x की वैल्यू क्या है, अंडर रूट एक्स, तो अंडर रूट एक्स लिखेंगे डिवाइडेड बाई एच। अब इसको यहाँ पे आप देखेंगे अगर h की वैल्यू जीरो पुट कर देते हैं तो ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो, और ये दोनों भी जीरो हो जाएंगे, तो ये जीरो बाई जीरो के फॉर्म को हो जाएगा। तो इसको ऐसे सॉल्व नहीं किया जाएगा। यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको, इसका हिंदी में बोलते हैं परिमेयीकरण करना और इंग्लिश में रेशनलाइजेशन, तो वो कर देंगे। उसका सिंपल सा मेथड होता है कि ये जो ऊपर साइन दिया हुआ है माइनस, इसको आप प्लस करके और सब चीज़ें सेम रख के इसको केवल प्लस करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए। मतलब देखिए यहाँ पे हम लिखेंगे under root x plus h, ये जो माइनस था इसको हम प्लस करेंगे, फिर अंडर रूट एक्स, इसका ऊपर भी मल्टीप्लाई करेंगे और नीचे भी मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर दोनों, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में सेम वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, x plus h plus under root x. उससे होगा क्या कि ऊपर वाला वैल्यू सिंप्लीफाई करने में इजी हो जाएगा। देखिए limit h tends to zero, अब इस टाइप्स का आप सातवीं या आठवीं में देखे होंगे कि ए माइनस बी और ए प्लस बी, एक ब्रैकेट में ए माइनस बी है, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी है, तो हम क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं ए का स्क्वायर और माइनस बी का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा x plus h under root का whole square minus under root x का whole square divided by h under root में x plus h plus under root x, ये हो गया। अब जब स्क्वायर करेंगे तो ये अंडर रूट कितना होता है, वन बाई टू होता है, और वन बाई टू का मल्टीप्लाई होगा टू में तो पावर कैंसिल हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा limit h tends to zero x plus h, और यहाँ से हो जाएगा minus x divided by h under root x plus h plus under root x. यहाँ से plus x minus x cancel हो जाएगा, तो limit h tends to zero ऊपर h divided by h under root x plus h plus under root x, ठीक है। तो एच से एच कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पे बच गया आपका limit h tends to zero one upon under root x plus h plus under root x. अब एच की वैल्यू जीरो पुट कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, नेक्स्ट स्टेप में जीरो जैसे ही वैल्यू पुट करेंगे तो लिमिट लिखना बंद, मतलब वन ये हो जाएगा एक्स प्लस जीरो और प्लस एक्स, जो कि फिर हो जाएगा one upon under root x plus under root x. अब दो बार एक ही चीज़ है तो उसको हम क्या लिख सकते हैं, दो बार अंडर रूट एक्स, मतलब दो बार अंडर रूट एक्स को कैसे लिखते हैं, two times under root x हो गया। तो ये हो गया डेरिवेटिव आपका अंडर रूट एक्स का डेरिवेटिव, ठीक है। तो ऐसे कर सकते हैं, या इसी को हम कैसे लिख सकते हैं और कि वन बाई टू और ये एक्स की पावर वन बाई टू है, ठीक, ऊपर जाएगा तो पावर माइनस में हो जाता है, तो एक्स के power minus one by two, कहीं कहीं आपको ये भी देखने को मिल सकता है। तो दोनों सेम चीज़ें हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई डिफरेंस नहीं उसमें, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चन रहे फर्स्ट डेरिवेटिव मेथड से कैसे हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, आपने देखा आज, ठीक है। अब कुछ फार्मूले हम आपको बता देते हैं आज, ठीक है, उनको याद कर लीजिएगा ताकि अगले आने वाले वीडियो में आपको इजी होगा उन फार्मूलों से करना, कैसे फार्मूले के बेस पे हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो जो फार्मूले हैं उनको देखते हैं अब। सबसे पहला formula d by d x of, मतलब derivative x to the power n, इस टाइप्स का कोई फंक्शन है, मान लीजिए लिखा है एक्स के पावर फाइव का डेरिवेटिव क्या होगा, एक्स के पावर सेवनटीन का डेरिवेटिव क्या होगा, तो उसको हम कैसे करेंगे, तो उसको हम x to the power n लिखते हैं। एन क्या है, एक नंबर है, ठीक है। तो इसका डेरिवेटिव हम डायरेक्ट कैसे लिख सकते हैं, ये जो उसके सर पे होता है, मतलब ऊपर है पावर में, उसको आगे लेके आ जाइए, ठीक है। फिर जो नंबर यहाँ पे, जो चीज़ यहाँ पे लिखा है, जो फंक्शन, उसको लिख लीजिए और पावर में आप एक और घटा दीजिए, तो ऐसे हम कर सकते हैं। तो ये हो गया एक्स टू पावर एन का n x to power n minus one. फिर d by d x of c, कोई कांस्टेंट है उसका अगर डेरिवेटिव हमको फाइंड करना है तो उसका डेरिवेटिव क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। फिर d by d x of A to the power x, ये क्या है, कोई नंबर है, किसी नंबर के पावर एक्स है, मान लीजिए जैसे दो के पावर एक्स है, फाइव के पावर एक्स है, तो उसका हम कैसे निकालते हैं, तो उसको हम लिख सकते हैं ए के पावर एक्स, मतलब सिंपल वो जो दिया है उसी को एक बार लिख लीजिए। उसके बाद लिखिए लॉग ई और यहाँ पे ए। अब इसका मतलब क्या है, ठीक है, उसको देखते हैं। तो इसका मतलब होता है कि इसके लिए आपको पहले लॉग जानना होगा कि लॉग क्या होता है। लॉग की कुछ चीज़ें आपने नौवीं या दसवीं में पढ़ा होगा, नाइन्थ टेंथ में, तो उसको समझना पड़ेगा आपको कि इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। तो जैसे आप पढ़े होंगे कि लॉग यहाँ पे जो जो लिखते हैं उसको बोलते हैं लॉग का बेस, और यहाँ पे नंबर होता है जो उस पर ऑपरेट होता है। तो अगर यहाँ पे जो नंबर लिखा है, मान लीजिए एम है और यहाँ भी एम है, तो दोनों अगर सेम है बेस और यहाँ पे नंबर, तो उसका वैल्यू हमेशा वन होता है, ठीक है। ये चीज़ को आप याद रखिएगा। और जिस लॉग की वैल्यू बेस ई होता है उसको हम जन मान लीजिए लॉग ई और ए लिखा है तो इसको हम नेचुरल लॉग भी बोलते हैं, एल एन भी लिखते हैं इस पूरे को, ये तो रहेगा ही। लॉग ई को हम एल एन भी लिखते हैं, नेचुरल लॉग ऐसा भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आप जनरली याद रखिए। तो यहाँ पे ये होगा कि किसी वैल्यू का अगर एक्स पावर है, दो के पावर एक्स है, तीन के पावर एक्स है, यहाँ पे देखिए एक्स के पावर दो है, एक्स के पावर तीन हो सकता है, लेकिन यहाँ पे अंक जो रहेगा, डिजिट जो रहेगा उसके पावर में एक्स अगर है तो पहले जो दिया गया उसको सेम टू सेम लिख लीजिए, उसके बाद लॉग ई अपने से लिखिए, और जो यहाँ पे जिस नीचे जो वैल्यू दी है उसको फिर से लिख दीजिए, हो जाएगा, ठीक। अब इसी पे बेस एक और आता है कि d by d x of e के पावर एक्स। अब इसको देखिए, ई के पावर एक्स है, ए के पावर एक्स है, सेम चीज़ है, ए के प्लेस पे ई है, तो हम ई ए के ए के पावर एक्स था तो ए के पावर एक्स लिखे हैं, तो ई के पावर एक्स है तो ई के पावर एक्स लिखेंगे, ठीक। लॉग ई भी लिखेंगे, अब यहाँ पे ए के जगह पे क्या है, ई है, तो ए के जगह पे ई कर लेंगे, हो गया। अब अभी हम आपको बताया कि अगर दोनों चीज़ें सेम है तो उसका वैल्यू वन हो जाता है, ठीक। तो ई के पावर एक्स और इसका वैल्यू पूरे का वन, तो ये हो गया ई के पावर एक्स, मतलब इसका डायरेक्ट आप ई के पावर एक्स लिख सकते हैं। ये इसका डायरेक्ट आप ये जो दिया ई के पावर एक्स वही ई के पावर एक्स ही होता है, ये आपको समझाने के लिए बताया, ठीक है। तो d by d x of e के पावर एक्स, ई के पावर एक्स हो जाएगा। अब उसके बाद एक और दो फार्मूले इसमें और आते हैं, d by d x of Log e x, log e x है तो क्या हो जाएगा, केवल वन अपान एक्स। अब ये भी कैसे होता है उसको देख लेते हैं। पहले आप इसको समझिए कि एक फार्मूला होता, फार्मूला होता है d by d x of log, d by d x of log दिया है आपका यहाँ पे ए और यहाँ पे लिखा है एक्स, ठीक है। यहाँ पे ई बेस नहीं है, बेस क्या है, ए है, तो इसका इक्वल टू में हम लिख सकते हैं one upon x log a और ई। अब देखिए इसका मतलब क्या, लॉग ए एक्स लिखा है मतलब लॉग यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे ई नहीं लिखा है, यहाँ पे कोई और वैल्यू लिखा है लाइक फाइव सिक्स सेवन कुछ भी लिख सकता है, और यहाँ पे एक्स है, तो हम पहले वन अपान एक्स लिखेंगे। उसके बाद लॉग ए तो सेम टू सेम रहेगा और इस एक्स को हटाने के लिए ई लिखेंगे। वही चीज़ इसमें हो रहा है, देखिए अभी लॉग ई एक्स है, लॉग ए एक्स है और ई एक्स है, केवल ए के प्लेस पे ई आ गया। तो यहाँ पे लॉग ए एक्स था तो वन अपान एक्स लिखे, लॉग ए ई किए, तो यहाँ भी वन अपान एक्स करेंगे, ठीक है। अब क्या लिखेंगे, लॉग ए, तो लॉग अब ए के प्लेस पे यहाँ पे क्या है ई, तो ई लिख लिए, और ई तो फार्मूले से आएगा तो ई हो गया। अब इसका वैल्यू फिर से वन होगा तो वन अपान एक्स, तो इसीलिए वन इसका वैल्यू होता है वन अपान एक्स, ठीक है। तो ये सिक्स फार्मूले हैं जो आपको हेल्प करेंगे किसी भी फंक्शन का डेरिवेटिव फाइंड करने में। इसके अतिरिक्त छः और होते हैं जो ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड जो डेरिवेटिव्स है उनके लिए होता है, तो उसको देख लेते हैं। फिर आज का वीडियो ख़त्म करते हैं यहीं पे। पहले एक बार डेरिवेटिव वाला, ट्रिग्नोमेट्री का डेरिवेटिव भी देख लेते हैं। तो मान लीजिए दिया हुआ है d by d x of sine x, ठीक है। तो साइन एक्स का क्या हो जाएगा, d by d x of sine x का होता है कॉस एक्स, ठीक। साइन का कॉस, कॉस का टेन ऐसे करके चलेगा। फिर d by d x of cos x का क्या हो जाएगा, साइन एक्स, ठीक। लेकिन अभी एक चीज़ इसमें है उसको हम लास्ट में बता देते हैं। फिर d by d x of tan x is equal to sec square x, फिर d by d x of cot x is equal to cosec square x, फिर d by d x of sine cos tan cot sec, d by d x of sec x is equal to Sec x into tan x, sec x into tan x. फिर last d by d x of cosec x का क्या हो जाएगा, cosec x into cot x. ठीक, अब इसमें एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि जिसमें जिसमें सी है डेरिवेटिव में जिसके भी सी आएगा, जैसे यहाँ पे सी है कॉस एक्स, कॉट एक्स और कोसेक एक्स, तो अगर सी है तो उसका डेरिवेटिव में माइनस साइन आ जाएगा। ऐसा कोई फार्मूले की वजह से नहीं होता है, ये याद करने का तरीका है। एक्चुअल में कॉस एक्स का हम जब डेरिवेटिव फाइंड करते हैं तो माइनस साइन एक्स ही आता है। ठीक है, तो याद करने के लिए आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता है, तो इसलिए याद करने के आप ट्रिक से याद कर सकते हैं कि जिसमें जिसमें सी आएगा डेरिवेटिव करने के लिए, अगर सी वाला आ गया है तो उसके आंसर में हम माइनस साइन लगाएंगे। एक्चुअल में होता यही है कि d by d x of cos x का होता है minus cos cos cosec x into cot x, cos x का है तो माइनस साइन एक्स होगा, कॉट एक्स का होगा तो माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स होगा। तो जिसमें जिसमें सी है उन सब के आगे माइनस लगता है। तो ये छः हो गए ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड डेरिवेटिव, और छः आप पीछे जो देखे हैं, इन बारह अगर फार्मूले आप याद कर लेते हो तो बहुत सारे क्वेश्चन आपको इजीली हो जाएंगे। ठीक है, तो इन पे कल हम कुछ क्वेश्चन देखेंगे। ठीक है, अब एक क्वेश्चन आपको हम दे रहे हैं, उसको आप कीजिएगा, उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, तो ज़रूर लिखिएगा। जैसे मान लीजिए कोई एफ एक्स दिया हुआ है और फंक्शन है, आपको हम कौन कौन सा क्वेश्चन बता चुके हैं कि कोई भी एफ एक्स है तो उसमें हम कैसे उसको सॉल्व करेंगे। तो मान लीजिए यहाँ पे लिखा है थ्री एक्स, ठीक है, तो इसको आप कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आप बताइए कि फर्स्ट डेरिवेटिव से कैसे इसका हम आ, इसको फाइंड करेंगे और इसका आंसर क्या आएगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और इसका कमेंट, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ अपने, ताकि सबको मैथमेटिक्स में कोई प्रॉब्लम ना हो, जनरली एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स को। ठीक है, धन्यवाद।